Now students लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री। कह रहा लैंप कंज्यूम्स, कोई लैंप है, ये देखिए लैंप में बल्ब लगा होगा इस तरीके से, ठीक, ये बल्ब में ऐसा टंगस्टन है, तो इसको आप क्या देते हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हो, ठीक। इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैं ई से दिख, लिख रहा हूँ। इलेक्ट्रिकल एनर्जी मतलब क्या होता है, चलते हुए जो इलेक्ट्रॉन आप भेजते हो भाई, इलेक्ट्रिसिटी भेजते हो, उसमें इलेक्ट्रिक करंट पास कराते हो बल्ब में। इलेक्ट्रिक करंट का मतलब चलते हुए इलेक्ट्रॉन भेजते हो आप, चलते हुए इलेक्ट्रॉन को ही हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिकल करंट। उसी में चलते हुए इलेक्ट्रॉन के पास जो एनर्जी होती है उसी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी बोलते हैं, ठीक। इसको हम कैपिटल ई से दिखाते हैं। तो a lamp consume thousand joules of electrical energy in ten second, यानी कि एनर्जी कितनी दे के रखी बच्चों, वन थाउजेंड जूल, ओके, और वन थाउजेंड जूल एनर्जी कंज्यूम करता है। कंज्यूम मतलब एज अ इनपुट लेता है ये बल्ब, ठीक। भाई इसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी दोगे पीछे से तभी तो ये आपको लाइट और हीट देगा। बल्ब एक तो गर्म हो जाता है और दूसरा लाइट देता है आपको, यानी कि इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ये हीट एनर्जी और लाइट एनर्जी में चेंज करेगा, ठीक है। सो यहां से आपको आउटपुट में क्या मिलेगा, लाइट प्लस हीट। एक तो बल्ब गर्म हो जाता है और हीट भी, यानी कि यही जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी पर सेकंड ये कंज्यूम कर रहा है, इसी से ये आपको आउटपुट देगा लाइट और हीट के फॉर्म में, करेक्ट। बहरहाल अब हमको आउटपुट से कुछ लेना देना नहीं है, इस क्वेश्चन को देखिए। A lamp consume thousand joule of electrical energy, तो एनर्जी की वैल्यू देके रखा है इन टेन सेकेंड। कितने टाइम में, टेन सेकेंड में। टेन सेकेंड में ये इतनी इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम कर लेता है। तो बताओ इस बल्ब की पावर कितनी होगी, ठीक। सो पावर का फॉर्मूला होता है energy consumed divided by time. Energy consume कितना है, thousand joules, one thousand joules divided by time कितना है, टेन सेकेंड, ठीक। ये जीरो से जीरो कैंसिल होगा, हंड्रेड अपॉन वन कितना होता है, हंड्रेड। सो आंसर कितना आ गया, हंड्रेड जूल पर सेकेंड। लेकिन बच्चों जूल पर सेकेंड को हम वॉट बोलते हैं, वॉट बोलते हैं। तो पावर कितनी आ जाएगी, हंड्रेड जूल पर सेकेंड की जगह हमने क्या लिखा, वॉट लिखा। ओके स्टूडेंट्स, तो ये बल्ब की पावर है। अब सुनिए, यहाँ पे आपका आंसर आ गया, आपको मार्क्स मिल गए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एग्जाम में आपसे पूछ सकता है कि what do you mean by the answer. जो आंसर आया है उसको इंटरप्रेट करो, उस, उसको समझाओ कि उससे आपको क्या समझ में आता है। तो उससे आपको क्या समझ में आता है, यहां पे देखिए हंड्रेड वॉट है इस बल्ब की पावर। इस बात का यह मतलब है कि वॉट को हटा के जूल पर सेकेंड लिख दो, क्योंकि वन वॉट में वन जूल पर सेकेंड होता है, आपको पता है one watt is equal to one joule by one second, ठीक। तो वॉट को हटा के जूल पर सेकेंड लिख दो। तो हंड्रेड वॉट का यह मतलब है कि ये बल्ब की जो एनर्जी कंजम्पशन रेट है वो हंड्रेड जूल पर सेकेंड है। मतलब ये बल्ब वन सेकेंड में हंड्रेड जूल की इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम करता है और कंज्यूम करने के बाद आपको लाइट और हीट देता होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। I think आपको मेरी बात समझ में आई होगी, नोट कर लीजिए।